भारतिय टीम से नजर अंदाज किये जा रहे युबा बल्लेबाज सर्फराज खान का बल्ला रुखने का नाम नहीं ले रहा है घरेलू किरकेट में रनो का अमबार लगाने के बाद भी सर्फराज को टीम इंडिया में जगह नहीं मिल रही है पिराट कोली इंगलेंड सिरीज से हटे तो लगा सर्फराज का मौका मिलेगा लेकिन रज़त पादिदार टीम में आ गए और सर्फराज बाहर ही है अभी भारतिय ए टीम इंगलेंड लाइन्स के खिलाप अनाधिकारिक टेस्ट मैच खेल रही है सर्फराज ने अहमदाबाद में हो रहे है इस मुकाबले में तुफानी सतक ठोग दिया है नमबर चार पर बल्ले बाजी करने उतरे सर्फराज ने इंडिया एक के लिए सिर्फ नवासी गेंदो पर अपना सतक पूरा किया या फर्स्ट क्लास क्रिकेट में उनका चोधेहमा सतक है लाइन के खिलाप पिछले मैच में भी उन्होंने अर्थ सतक लगाया था देबदत पदिकल की सतकिये पारी और कप्तान अहवन्यू इस्वरन के अर्थ सतक के बाद भारत ने अच्छी सुरुआत की थी लेकिन फिर टीम बैक फुट पड़ा गी 22 रन बनाने के भीतर टीम के चार विकेट गिल गए लेकिन फिर सर्फराज ने पारी समाली और वशिंटन सुंदर के साथ 179 रन जोरे 26 साल के सर्फराज 161 रनों की पारी खेलने के बाद ओलिवर प्रिंस की गेंद पर आउट हुए 160 गेंद की अपनी पारी में उन्होंने 18 चोके और 5 चके मारे बाए हास के स्पिनर कैलम पारकिंसन उनके निसाने पर रहे उनके खिलाब सर्फराज ने सिर्फ 51 गेंदों में 66 रन ठोक दिये प्रिंस के खिलाब उन्होंने 14 गेंद में 31 रन मनाए जबकि इंगलेंड के लिए टेस्ट खेल चुके मैथ्यू पोटेंशन के खिलाब उन्होंने 45 गेंद पर 37 रन जरे हर किसी के जुबान पर यही सवाल है कि सर्फराज को टीम इंडिया में मौका कम मिलेगा उन्होंने साउत अफरीका में इंट्रा स्कॉाइड मुकाबले में भी सतक ठोक है 45 फस्ट क्लास मैच की 6 सर्फाडियों में सर्फराज के नाम 4912 रन है उनका स्ट्राइक रेटर और सत दोनों 70 का है इस दोरान सर्फराज ने 14 सतक और 11 अर्फ सतक मारे वह 301 रनों की पारी भी खेल चुके है लेकिन इसके बाद भी अभी तक टीम इंडिया में नहीं आए अब देखते हैं क्या सर्फराज को इस पारी के बाद जगह मिलती है या उनका इंतजार और भी लंबा रहता है क्या आप सर्फराज को इंडियन टीम में देखना चाहते हैं अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं नवीटी स्पोर्ट के लिए रिसी केस कुमार की रिपोर्ट